Telangana में जैसे जैसे वोटिंग का समय नजदीक आ रहा है, चुनाव का शोर तेज होता जा रहा है। राज्य में सभी पार्टियां जोर शोर से मैदान में हैं। इस बीच 19 नवंबर को Telangana में कांग्रेस, BJP, BRS तीनों ने ताबड़तोड़ जनसभाएं की और एक दूसरे पर जमकर तंज कसे। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में। कहानी और करिश्मे की सियासी लड़ाई के दौर में इस बार Telangana का चुनाव बेहद रोमांचक दौर में पहुंच गया है। सत्तारूढ़ BRS और विपक्षी कांग्रेस की लड़ाई में BJP तीसरा कोण बनाती दिखाई दे रही है। BRS के पास Telangana निर्माण के लिए लड़ने वाले के चंद्रशेखर राव अपनी सरकार के 10 साल के कामों को गिना रहे हैं। वहीं कर्नाटक की जीत से उत्साहित कांग्रेस के पास भारत जोड़ो यात्रा की कहानियां और गारंटी की आजमाई हुई तरकीब है। दूसरी ओर BJP पीएम मोदी के करिश्मे और केंद्र की उपलब्धियों के भरोसे मैदान में है। इसी कड़ी में आज कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi ने Telangana में जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि मोदी जी यहां आते हैं लेकिन कालेश्वरम, सिंचाई और कोयले जैसे घोटालों की बात नहीं करते हैं। जिनमें जनता के पैसे लूटे गए उस बारे में मोदी जी बात नहीं करते हैं। Priyanka Gandhi ने राजनीतिक भाषण के बीच फिल्मी तड़का भी लगाया। उन्होंने एस एस राजामौली की फिल्म आरआर के गाने का जिक्र करते हुए कहा कि Telangana विधानसभा चुनाव 2023 में BJP, BRS और AIMIM मिले हुए हैं और एक साथ नाटू नाटू कर रहे हैं। वहीं BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी Telangana में जनसभा को संबोधित किया और कहा, 30 नवंबर को विधानसभा चुनाव के लिए मतदान के बाद BRS को बोरिया बिस्तर समेटना पड़ेगा। BRS 30% कमीशन की सरकार है। BJP ने Telangana में कांग्रेस का फॉर्मूला अपनाते हुए BRS पर कमीशन वाली सरकार का आरोप लगाया है। तो वहीं BRS ने भी BJP और कांग्रेस पर पलटवार करते हुए कहा कि BJP और कांग्रेस की नीति देश के हित के लिए काम नहीं करती है। BJP गरीब विरोधी है। जनता BJP को कभी नहीं स्वीकार करेगी। आपको बता दें कि 30 नवंबर को Telangana में वोटिंग होनी है और 3 दिसंबर को इसके परिणाम जनता के बीच आएंगे। तब देखना दिलचस्प होगा कि राज्य में किसकी बनती है सरकार। db live ki report.